Welcome students आज हम क्लास सेवन्थ एक्सरसाइज 13.2 का क्वेश्चन नंबर सेकंड करेंगे। Simplify and express each of the following in exponential form. हमें जो पार्ट्स गिवन है उसे क्या करना है, सबसे पहले सिंप्लीफाई करना है और फिर जो आंसर आएगा फाइनल आंसर वो हमें एक्सपोनेंशियल फॉर्म में ही निकालनी है। ठीक है, तो फर्स्ट पार्ट देख लेते हैं। टू की पावर थ्री इंटू थ्री की power four multiply four upon three into thirty two. तो हमें सबसे पहले क्या करना है, इसे सिंप्लीफाई करना है और <clears throat> स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम इसे ऐसे ही लिखेंगे, टू की पावर थ्री इंटू थ्री की पावर फोर। फोर को कैसे लिख सकते हैं हम, टू का स्क्वायर हम फोर लिख सकते हैं upon three into thirty two. Thirty two को कैसे लिख सकते हैं, देखो हम थर्टी टू का ऐसे प्राइम फैक्टर निकाल सकते हैं। टू के टेबल से आता है सिक्सटीन, फिर अगेन टू से एट, टू से फोर, टू फोर ज़ा एट, अगेन टू से एंड अगेन टू से वन टू थ्री फोर फाइव। तो थर्टी टू कैसे बनता है, टू की पावर फाइव का मतलब है थर्टी टू। ठीक है, तो हमने इन्हें इस फॉर्म में इसलिए लिखा है ताकि अब हम इसे सॉल्व कर सकें लॉज ऑफ एक्सपोनेंट की हेल्प से। अब देखो टू की पावर थ्री, अब हमने एक लॉ पढ़ा था कि अगर पावर्स डिफरेंट है और बेस सेम है एंड मल्टीप्लाई में तो क्या होता है, पावर प्लस हो जाती है। Three plus two into three की power four upon three into two की पावर फाइव। अब इसमें क्या होगा, देखो two three plus two five into three की पावर फोर थ्री इंटू टू की पावर फाइव। अब ये टू की पावर फाइव से ये कैंसिल हो जाएगा, सेम है। अब थ्री की पावर फोर अपॉन थ्री है। अब एक लॉ और हमने क्या पढ़ा था कि अगर बेस हमारा सेम है, पावर डिफरेंट है और डिवाइड में है, तो डिवाइड में क्या होता है, डिवाइड में पावर माइनस हो जाती है। तो थ्री फोर माइनस वन, इसकी पावर कुछ गिवन नहीं है, दैट मीन्स इसकी पावर कितनी होगी, वन होगी। तो थ्री की power four minus one is equal to three की पावर थ्री। हमें आगे सॉल्व नहीं करना क्योंकि क्वेश्चन में बोला गया था कि जो आंसर है वो एक्सपोनेंशियल फॉर्म में ही लिखना है, तो हम यहीं तक सॉल्व करेंगे। नेक्स्ट पार्ट देख लेते हैं, सेकेंड पार्ट, फाइव की पावर टू का होल क्यूब इंटू फाइव की पावर फोर डिवाइड बाय फाइव की पावर सेवन। ये सेकेंड पार्ट है, इसे सॉल्व करते हैं। देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, ब्रैकेट वाला सॉल्व करेंगे। तो लॉ क्या था कि अगर ऐसा होता है तो ये दोनों पावर जो होती है वो क्या हो जाती है, मल्टीप्लाई हो जाती है। तो that mean two multiply three six into five की पावर फोर डिवाइड बाय फाइव की पावर सेवन। अभी हम ब्रैकेट वाला ही फर्स्ट सॉल्व करेंगे। अब देखो base same power different and multiply में तो पावर क्या हो जाती है, प्लस हो जाती है, तो six plus four divide by five की power seven. Five six plus four ten divide by five की power seven is equal to five. अब देखो base same power different and divide में तो पावर क्या हो जाती है, माइनस हो जाती है, तो ten minus seven is equal to five, ten में से सेवन गया थ्री, तो इसका फाइनल आंसर है। थर्ड पार्ट देखते हैं, ट्वेंटी फोर की पावर फोर डिवाइड बाय फाइव की पावर थ्री। अब देखो ये ट्वेंटी फाइव है और ये फाइव है, तो ट्वेंटी फाइव को भी हम फाइव की टर्म्स में लिख लेंगे। कैसे लिखेंगे, देखो फाइव का स्क्वायर होता है ट्वेंटी फाइव, तो ट्वेंटी फाइव को क्या लिखेंगे, फाइव का स्क्वायर और ये whole four power divide by five की क्यूब इज इक्वल टू, अभी हमने ऊपर बताया था कि अगर इस टाइप में दिया होता है तो पावर्स क्या हो जाती है, मल्टीप्लाई हो जाती है, तो टू मल्टीप्लाई फोर कितना हो जाएगा, एट डिवाइड बाय फाइव की पावर थ्री फाइव। अब देखो फिर अगेन वैसा ही ऊपर वाली कंडीशन आ गई है, दोनों बेसिस सेम है, पावर डिफरेंट है और डिवाइड में तो पावर क्या हो जाती है, माइनस हो जाती है, तो eight minus three is equal to five और एट में से थ्री गया फाइव, तो फाइव की power five. Next fourth part, three multiply seven का square into eleven eight twenty one into eleven की पावर क्यूब। इसे सॉल्व करते हैं आगे। अब देखो थ्री ऐसे ही लिखेंगे, सेवन का स्क्वायर भी। अब हम ट्वेंटी वन को कैसे लिख सकते हैं, देखो three into seven, three seven जो ट्वेंटी वन होता है, तो ट्वेंटी वन को लिख देंगे थ्री इंटू सेवन इलेवन का क्यूब। देखो थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। अब देखो सेवन, अब ये टू और ये डिवाइड में है, पावर इसकी वन है, तो two minus one into eleven eight और माइनस थ्री, माइनस इसीलिए आया है क्योंकि बेस सेम पावर डिफरेंट और ये डिवाइड में है इसलिए, is equal to seven, two minus one one into eight minus three five. तो इसको हम सेवन की power one mean seven into eleven की पावर फाइव, ये इसका आंसर है फाइनल। फिफ्थ पार्ट देख लेते हैं।
फिफ्थ पार्ट है थ्री की पावर सेवन अपॉन थ्री की पावर फोर इंटू थ्री की पावर थ्री। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, डिनोमिनेटर वाला सॉल्व कर लेते हैं। थ्री की पावर सेवन ऐसे ही लिख देते हैं। देखो थ्री की पावर फोर इंटू थ्री की पावर थ्री, ये मल्टीप्लाई में है तो क्या हो जाएगा, पावर प्लस हो जाती है मल्टीप्लाई में, ठीक है। तो ये हो गया थ्री की पावर सेवन अपॉन थ्री की पावर सेवन। तो अगर हम इसमें भी वैसे तो कट कैंसिल भी हो जाएगा, और अगर हम लॉ लगाना चाहते हैं तो लॉ ऑफ एक्सपोनेंट भी लगा सकते हैं। Seven minus seven is equal to, क्योंकि डिवाइड में है, थ्री की पावर ज़ीरो। और किसी भी नंबर की अगर पावर ज़ीरो होती है तो उसका आंसर क्या आता है, वन आता है। आप डायरेक्ट भी इसे कैंसिल कर सकते हो थ्री की पावर सेवन से थ्री की पावर सेवन, तो आंसर वन ही आएगा। नेक्स्ट करते हैं सिक्स्थ पार्ट। टू की पावर ज़ीरो प्लस थ्री की पावर ज़ीरो प्लस फोर की पावर ज़ीरो। अब देखो किसी भी नंबर की पावर ज़ीरो तो इसका मतलब वन प्लस अगेन थ्री की पावर ज़ीरो है तो answer one, and again four की पावर ज़ीरो तो answer one. One plus one plus one answer will be three. Next करते हैं सेवन्थ पार्ट। टू की पावर ज़ीरो मल्टीप्लाई थ्री की पावर ज़ीरो मल्टीप्लाई फोर की पावर ज़ीरो। देखो सेम है, बस इसमें डिफरेंस इतना है कि ऊपर इसमें प्लस गिवन है और नीचे मल्टीप्लिकेशन का साइन। तो कैसे करेंगे, देखो टू की पावर ज़ीरो तो आंसर तो वन ही आएगा, मल्टीप्लाई थ्री की power zero answer one and four की पावर ज़ीरो वन। तो वन की आप कितनी बार भी वन से मल्टीप्लाई कर दो आंसर तो वन ही आएगा। तो इसमें डिफरेंस क्या है, अगर प्लस हमने करा है तो आंसर क्या आ रहा है थ्री, एंड मल्टीप्लाई करा है तो आंसर आएगा वन, ठीक है। नेक्स्ट हम करते हैं एट्थ पार्ट। थ्री की पावर ज़ीरो प्लस टू की पावर ज़ीरो मल्टीप्लाई फाइव की पावर ज़ीरो। इसे कैसे करेंगे, ये भी इसी पे बेस्ड ही है। देखो अगेन थ्री की power zero answer will be one, two की power zero answer one, multiply five की power zero answer one, one plus one two multiply one and answer is two. Next कर लेते हैं नाइन्थ पार्ट। नाइन्थ पार्ट है टू की पावर एट मल्टीप्लाई ए की पावर फाइव अपॉन फोर की पावर थ्री इंटू ए की पावर थ्री। अब देखो इसमें सबसे पहले हम क्या करेंगे, ये जो फोर है इस फोर को हम टू की टर्म्स में लिख लेंगे क्योंकि ऊपर टू है। देखो टू की पावर एट मल्टीप्लाई ए की पावर फाइव अपॉन फोर का मतलब क्या होता है, टू का स्क्वायर को हम फोर लिख सकते हैं, टू टू जा फोर और ये होल पावर थ्री।
ऐसे। अब टू की पावर एट इंटू ए की पावर फाइव, इसे सॉल्व कर लेते हैं पहले। ए की पावर फाइव अपॉन डिवाइड में ए की पावर थ्री, तो पावर क्या हो जाएगी, माइनस हो जाएगी अपॉन, देखो अब ऐसा जो था उसमें क्या था लॉ कि दोनों जो पावर्स होती है वो मल्टीप्लाई हो जाती है, तो टू की पावर क्या हो जाएगी, सिक्स हो जाएगी, टू थ्री जा सिक्स। अब टू की पावर एट, ये वाली पावर भी ऊपर माइनस में चली जाएगी क्योंकि दोनों ही सेम है, डिवाइड में पावर माइनस हो जाती है, इंटू ए की power five minus three two. तो आंसर क्या आएगा, टू की पावर टू इंटू ए की पावर टू, ये इसका फाइनल आंसर है। टेंथ पार्ट देखते हैं। ए की पावर फाइव अपॉन ए की पावर क्यूब मल्टीप्लाई ए की पावर एट। अब देखो सबसे पहले हम ब्रैकेट वाला पोर्शन सॉल्व करेंगे। इसमें क्या है, डिवाइड में है, बेस सेम है, पावर डिफरेंट है, तो पावर क्या हो जाती है, माइनस हो जाती है। ए की power five minus three into A की पावर एट। अब five minus three two multiply A की पावर एट। अब देखो base same different and multiplication का साइन, तो पावर क्या हो जाती है, प्लस हो जाती है, ए टू प्लस एट और ए की power ten. Next eleventh part, four की पावर फाइव इंटू ए की पावर एट बी क्यूब, फोर की power five into A five B two. तो इसमें हम क्या कर सकते हैं, देखो आप पहले ही इसे कैंसिल कर सकते हो। फोर की पावर फाइव से फोर की पावर फाइव कैंसिल हो जाएगी, जैसे यहाँ पे लिख लेते हैं एक बारी, A eight B cube five into A की पावर फाइव बी का स्क्वायर। तो ये हम कैंसिल कर देते हैं, दोनों सेम है, ठीक है। अब इसे कैसे सॉल्व करेंगे, देखो ए की पावर एट, ये फाइव माइनस में जाएगा क्योंकि डिवाइड में है, एंड बी क्यूब और ये स्क्वायर इसका भी माइनस में चला जाएगा क्योंकि डिवाइड में है। तो आंसर क्या आएगा, ए एट में से फाइव गया थ्री एंड बी थ्री में से टू गया वन, तो आंसर होगा ए क्यूब बी, क्योंकि बी की पावर वन है तो आप बी भी लिख सकते हो इसे। नेक्स्ट है इसमें twelfth part and last part इस क्वेश्चन का, ये पार्ट है इसका। तो सबसे पहले इसमें भी हम क्या करेंगे, जो ब्रैकेट वाला जो अंदर का पोर्शन है उसे सॉल्व करेंगे। देखो टू थ्री और इसकी पावर वन होगी तो प्लस वन, ठीक है, two three plus one four और स्क्वायर। अब इसमें क्या लॉ होता है कि ये दोनों पावर्स क्या हो जाती है, मल्टीप्लाई हो जाती है। तो two four multiply two and two की पावर एट, ये इसका आंसर है। सेकंड क्वेश्चन हमारा कंप्लीट हो गया है। नेक्स्ट करेंगे हम थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन हम अगले वीडियो में करेंगे। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आए हो।